UP board exam class twelve biology के चैप्टर टू के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं, वृषण की अंतराली कोशिकाओं से स्रावित हार्मोन है। अंतराली कोशिकाओं को लीडिंग कोशिकाएं भी कहा जाता है या अंतराली कोशिकाओं को अंग्रेजी में इंटरस्टिशियल सेल भी कहते हैं, इंटरस्टिशियल सेल। और इन कोशिकाओं से टेस्टोस्टेरोन नामक हार्मोन स्रावित होता है। टेस्टोस्टेरोन, इसका मतलब इसमें पहला वाला ऑप्शन सही होगा। और टेस्टोस्टेरोन नर लिंग हार्मोन है। यह हार्मोन पुरुष की सहायक जनन ग्रंथियों और द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के विकास में सहायता करता है। सहायक जनन ग्रंथियों और द्वितीयक लैंगिक लक्षण। अब द्वितीयक लैंगिक लक्षण जैसे दाढ़ी मोछ का आना है, आवाज का भारी होना है, जनन अंगों का विकास है, कंधे चौड़े होना है, ये सब क्या होते हैं? द्वितीयक लैंगिक लक्षण होते हैं। और आपको बता दें, वृषण में ही सर्टोली की कोशिकाएं पाई जाती हैं, वृषण में ही या टेस्टिस में ही, जो विकसित हो रहे शुक्राणुओं को अवलंबन देती हैं, सुरक्षा प्रदान करती हैं और साथ ही साथ पोषण व ऑक्सीजन भी प्रदान करती हैं। कौन सी कोशिकाएं? सर्टोली की कोशिकाएं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, एंड्रोजन स्रावित होता है। अब देखिए वही क्वेश्चन आ गया, एंड्रोजन कहाँ से स्रावित होगा? टेस्टोस्टेरोन का स्रावण कहाँ से होगा? वृषण की लीडिंग कोशिकाओं से होगा। तो पहला वाला ऑप्शन इसमें सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन नर सहायक ग्रंथि नहीं है? नर सहायक ग्रंथि कौन सी नहीं है इसमें? शुक्राशय नर सहायक ग्रंथि है, प्रोस्टेट नर सहायक ग्रंथि है, बल्बोयूरेथ्रल ग्रंथि नर सहायक ग्रंथि है, जबकि जो तुम्बिका है ये नर सहायक ग्रंथि नहीं है। जो तुम्बिका है इसे एम्पुला कहा जाता है, एम्पुला। और यह एक तरह अंडवाहिनी का चौड़ा भाग होता है। जो अंडवाहिनी होती है वो भी डक्ट होती है, उसका चौड़ा भाग होता है जिसे तुम्बिका या एम्पुला कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पर्मेशियन शुक्राणुओं से कहां से मुक्त होने की क्रिया है? अब देखिए जो स्पर्मेशियन है इसको हिंदी में शुक्रजन मोचन कहा जाता है। शुक्रजन मोचन मतलब शुक्राणुओं का अलग होना। शुक्रजन मोचन का क्या मतलब हुआ? शुक्राणुओं का अलग होना। कहने का मतलब यह है कि हमारे वृषण में जो सर्टोली की कोशिकाएं होती हैं, जो सर्टोली सेल्स होती हैं, उनसे शुक्राणु अलग होते हैं, तो उसी क्रिया को स्पर्मेशियन कहा जाता है। स्पर्मेशियन या शुक्रजन मोचन कहा जाता है। तो वो अलग होकर के कहाँ जाते हैं? तो शुक्रजन नलिका में पहुंचते हैं। तो इसमें आंसर सही होगा पहला, शुक्रजन नलिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें तेईस गुणसूत्र होते हैं? इनमें से किसमें तेईस गुणसूत्र होते हैं? तो देखिए जो द्वितीयक अंडाणु होता है उसी में तेईस गुणसूत्र होते हैं, यानी द्वितीयक ऊसाइट। इसमें आंसर सही हो जाएगा सी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राफियन पुटिका पाई जाती है। ग्राफियन पुटिका किसमें पाई जाती है? तो इसमें आंसर सही होगा पहला, स्तनियों के अंडाशय में ग्राफियन पुटिका पाई जाती है। जो स्त्री के ओवरी होती है उसी ओवरी में ग्राफियन पुटिका पाई जाती है और पूरी तरह से जो विकसित ओवरियन फॉलिकल होता है उसी को ग्राफियन पुटिका कहा जाता है। जो पूर्ण रूप से विकसित हो जाता है ओवरियन फॉलिकल, उसी को ग्राफियन पुटिका कहते हैं। और ग्राफियन पुटिका जब फटती है तो द्वितीयक ऊसाइट मुक्त होता है या द्वितीयक ऊसाइट निकलता है, जिसे अंडोत्सर्ग कहा जाता है या डिंबोत्सर्ग कहा जाता है या ओवल्यूशन कहा जाता है, और बाद में यही कार्पस ल्यूटियम में बदल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोरुला परिवर्धन की अवस्था है। मोरुला परिवर्धन की अवस्था है कहा गया है, तो इसमें आंसर सही होगा पहला, युग्मनज व कोरक पुटी के बीच की अवस्था मोरुला होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्त्री में अंतर्रोपण के समय भ्रूण किस अवस्था में होता है? देखिए, जब निषेचन होता है तो निषेचन अंडवाहिनी में हुआ, अब उसमें विदलन जायगोट बना पहले, जायगोट के बाद विदलन शुरू हुआ तो एक से दो कोशिकाएं, फिर दो से चार, आठ, इस तरह से मोरुला अवस्था बनती है और मोरुला के बाद फिर ब्लास्टुला अवस्था बनती है। और ब्लास्टुला अवस्था में जब वो घुंडी नुमा भोड़ी घुंडी बन जाती है तब वो जाकर के कहाँ माता के गर्भाशय में स्थापित हो जाता है, अंतर्रोपित हो जाता है। तो इसमें आंसर होगा ब्लास्टुला अवस्था, यानी स्त्री में अंतर्रोपण के समय भ्रूण ब्लास्टुला अवस्था में होता है, बी वाला ऑप्शन से होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लास्टुला अवस्था में भ्रूण को सर्वप्रथम गर्भाशय से जोड़ने का कार्य निम्न में से कौन सी झिल्ली करती है? तो अपरा या कोरियान करती है। इसमें बड़े बड़े से अंकुर बन जाते हैं और उसी के माध्यम से वो जुड़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा हार्मोन मानव अपरा द्वारा स्रावित नहीं होता है? तो देखिए, जो एल एच हार्मोन है, ये एल एच हार्मोन मानव अपरा द्वारा स्रावित नहीं होता है और एल एच को ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन भी कहा जाता है। ये अग्र पीयूष ग्रंथ के द्वारा स्रावित होता है, अग्र पीयूष ग्रंथि के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका उद्भव भ्रूणीय मीसोडर्म से होता है? किसका उद्भव होगा? तो जो रुधिर होता है, रुधिर का उद्भव भ्रूणीय मीसोडर्म से होता है। तो नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के क्वेश्चन लेकर के आएंगे। धन्यवाद।